मुख्यमंत्री भूपेश बगेल का दो दिवसी बस्तर प्रवास बस्तर वासिंग के लिए यादगार बन गया मुख्यमंत्री ने जिग्वलपूर में बस्तर विकास प्राधिकरन की बैठक में बस्तर की जन भावनाओं के अनुरूप अनेक घोशना की जिसकी लंबे समय से मांग भी की जा रही थी सियन भुपेश भगेल ने जन प्रतिमिद्यों की मांग पर बैठक में इंद्रावती दिकास प्राधिकरन के गठन की घोशना की उन्होंने इसके साथ ही बस्तर के युवाओं को सरकारी सेवा में अवसर देने के लिए बस्तर में ही कनिष्ट करमचरे चैन बोट के गठन की भी बात कही हाई ये देखते हैं ये रिपोर्ट मुख्य मंतरी भुपेश भगर्ण ने अपने दो दिवसी बस्तर प्रावाव के दवरान इस्ठानी लोगों के लिए सावगातों की वहचार कर दी मुख्य मंतरी ने इंद्रावती नदी को बस्तर की जीवनदानी नदी बताते हुए इसके सरक्षन और समर्धन को अत्यंत महत्वकून बताया और इंद्रावती नदी विकास प्राधिकरन के गठिन की गोशना की उन्होंने कहा कि इंद्रावती नदी के सरक्षन के लिए हर संभव प्रयास किया जाएगा उन्होंने पुजिस सरकार की महतुकांची योजना, नरवा, गरुआ, घुरुआ, बाडी योजना के तहट किये जा रहे नालों के सरक्षन के समान ही इंदरावती नदी के सरक्षन के लिए व्रिहत तौर पर कार करनी की जरूत बताई बगहल ने कहा कि इंद्रावती नदी की सरक्षन के लिए आवश्यक है कि इसकी साहिक नदियों और नालों का सरक्षन किया जाए वहाँ वाटर डिचार्ज के लिए कार किया जाए उन्होंने कहा कि चित्रकूट जल्प्रपाद बस्तर के सांसा पूरे 36 गड़ की अमुल ध्रोवर है और इसकी सुंदर्फा को यतावत बनाय रखना आवश्यक है उन्होंने इंद्रावती नदि के सरक्षन के लिए गठित प्राधी करण में विशेशग्यों को सामिल करने के निरुदेश दिये जिससे उनके अनमों का लाव प्राप्त हो सके बस्तर प्राधी करण के बैठक मानी लकेश्वर वगेजी के अध्यक्षता में आज पहली बार संपन हुआ और इसमें हम लोग भी यहां सामिल हुए हैं पहली बात यह है कि जिवन धाइनी नदि इंद्रावती है उसके लिए इंद्रावती प्राधी करण के घोशना मेंने की है ताकि जो नदी में को पुनरजीवित किया जा सके उड़िशा सरकार के साथ जो बात्कित करनी है और जो कानूनी प्रक्रिया है वह अलग चलता रहेगा لیکिन इंद्रावती के प्राधी करण बनाए जाएगा इंद्रावती प्राधी करण बनाने के घुशना की थी खासकर पानी की समच्या को लेकर उसके साथ साथ बहुत ही महतुपूर नेने लेंगे जो मानने स्वागत योग्य है बहुत से मांग मांगे काखास कर पानी की समस्या को लेकर बाई पास की मांगे समस्या को लेकर बहुत से मांग मांगे और अधिकतर मांगे लेंगे मुख्य मंतरी ने NMDC का छेतरी करयाले बस्तर में खोलने और NMDC में नौकरी में बस्तर के लोगों को प्रात मिक्ता देने के सांसा दंतेवारा और जग्दलपुर में भरती परिक्षा केंदर बनाने जैसे आवश्यक कदम उठानी के लिए NMDC को पत्र भेजने तो मुख्य प्राप्त होता है इसलिए अस्पताल भवन आवश्यक उपकरन और डॉक्टर एविस्टार की वेस्ता भी NMDC को करना चाहिए उन्होंने इसके लिए राजिसासन और NMDC की उचिस्तर पर बैठक आयुजित करने के निर्देश दिये NMDC मुख्याले के लिए भारत सरकार से हम 17 जार परेंगे कि जब NMDC की सबसे बड़ा खदान जब बस्तर में 36 गड़ में है उसका मुख्याले भी यहां हो और दुसरी बात यह है कि जो भरती के लिए जो परिछाएं होती है निर्वार कारिवें गुरवत्ता में किसी प्रगार का कोई समझासा नहीं होना चाहिए मुख्य मंत्री बस्तर के किसानों के साथ हुए धोकादड़ी के मामलों को गंभीरता से लेते हुए जाजसाजियों के खिलाब करी करवाई करने के निर्देश दिये हैं उन्होंने कहा कि किसानों के साथ धोकादड़ी की सबी शिकायतों पर गंभीरता पुर्वक कराई से जाच होनी चाहिए और दोस्यों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए बैठक में मुख्य मंत्री ने आदिवाती संग्राले के सापना करने की मांग को सिवकृति दी उन्होंने जाती प्रमालपत्र बनाने में हूर ही समस्याओं के लिए कहा कि प्रमालपत्र बनानी की प्रक्रिया को सरली करने किया जाएगा उन्होंने कहा कि पिता के जाती प्रमानपत्र होने की स्थिती में बच्चे को जन्म प्रमानपत्र जारी करते समय ही जाती प्रमानपत्र जारी करने की प्रक्रिया प्रारंब की जाएगी जो बेंक लून में जो गड़बड़ी हुई है आदवासियों के सांच जो छल किया गया है उसके नाम से फैसा निकाला गया है उसे बहुत गंभीरता से लिया जाएगा और बारेकी से छान बीन करके जो भी दोशी लोग है उसकी खिलाब करवाई की जाएगी प्रमान पत्र के लिए हमारे अंसुची जाती जन जाती के लोग अक्सर और पिछ्डे बरगिक लोग अक्सर भटकते रहते हैं इसमें एक हैसला हम लोग मेंने लिया है कि यदि पीता के पास जाती प्रमान पत्र है तो बच्चे के जन्म प्रमान पत्र के साथ साथ ही जादी प्रमान पत्र बनाया जाएगा और जादी प्रमान पत्र में सरले करन भी अगले तीन महने में कर दिया जाएगा बस्तर में आदवासी संग्रहाल है बनाया जाएगा बिल्कुल निसी द्रुप से बस्तर के विकास और मुद्दों को लेकर हमने सीम साहब को रखा पूरे MLS और पूरे जनपरतिरी निद्यों ने पहला मांग हम लोगों ने रखा कि जिस तरह से इंद्रावती घर्टे जलिस्तर को लेकर कि इंद्रावती प्रादिकरण की घर्टन होना चाहिए तो सीम साहब ने उसना गुखणा कर दिये कि आगामी समय में इंद्रावती प्रादिकरण का घर्टन किया जाएगा और उसके बाद जिस तरह सेम लोगों ने और मा जैसे बस्तर का मुख्याल है एनमडिसी मोने के लिए सीम साहब पत्र लिखने का बात कही है सेंट्रल को और इस तानी इस तर पर भरती भी एनमडिसी का पुरा बस्तर में करने के लिए उन्होंने कहा है सबसे पहले मैं मुख्यबंद्री जी को धन्यवाद देता हूँ कि आज बस्तर विकास पाधिकरण की बैठक में सबसे पहला विशे उन्होंने इंद्रावती पड़ लिया और इंद्रावती को लेकर पुरी बस्तर की जन्ता ने जो चिंता प्रगट की थी पिछले दिनों अपना अभियान चलाकर और विविन तरीके से उस पर संग्यान लेते वे आज मुख्यबंद्री जी ने जो इंद्रावती विकास पाधिकरण की घोशना की है और निश्य मुझे लगता है कि इस समस्या के समाधान में हम आगे बढ़ सकेंगे और विकास प्राधिकरण के घठन होने से बहुत सारी जो संभावना है वो मुझे लगता फरीबूत होगी और हम उम्मीद करते हैं कि इस से जो हमारी समस्या है कुछ हद तक सफलो उसका मतलब निश्यकरण हो पाएगी प्राधिकरण की बैठक में अध्धक्ष लकिश्पर बगेल उपाध्धक्ष विक्रम मंडावी और संत्राम नेताम मंत्री कवासी लखमा सहित अन्य विधाकों वाजन प्रत्रियों ने बस्तर संभाग के समस्याओं के समन्द में भी अपनी मांग रखी जिसमें स्थानी लोगों को भरती प्रक्रिया में लाब देने मंडेगा के कारियों में नगत भुकतान पुला वरम बांध की निर्मान से कोठा छेतर की हिस्से जो डुबान में आने की स्थिती में हैं उस समस्या का निदान फ्राधिकरन से अतिनक्सल प्रफाश छेतरों को जादरासी मिलने की मांग के साथ किसानों से दोका धड़ी रोकने के लिए समयती बनाने केशकाल बाइपास रोड के अधुरी निर्मान कार पूर करने महारान इस्पताल को सूपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल की सुधा देनी साइथ अनिक कई विश्वों पर चर्चा हुई आचो तो सिवारी स्वराज एक्स्प्रेस जगदलपूर वन अधिकार के लिए बने इस कानून को पुरी कंबीरता और एमानदारी से लागू किया जाए उन्हें ने का कि सभी सम्मन्ने ते विवागों के अधिकारी इस कानून का बारीकी से अध्यन कर लें और वास्तविक हखदारों को इसका लाब दे मुख्यमंत्री भूपेश बगेल ने वन अधिकार मानेता पत्र वित्रन पर सविदन शीलता का परिशय देते हुए कहा है कि बड़े प्रमाने पर वन अधिकार पत्रों को निरस्त किया गया है जिसकी समिक्षा की जरूरत है ग्रामिस्तर पर ग्रामसभाव में इसका परिक्षन किया जाए उन्होंने कहा है कि सबसे पहले समुदाइक वन अधिकार के प्रक्णों का निप्तारा किया जाए इससे वेक्तिगत दावों में व्याद की गुंजाइश कम होगी बुक्मंत्री ने कहा है कि वनों में आधिवासियों के अलावा परंप्रगत रूप से रहवासियों की भी संख्या अधिक है लेकिन इन्हें वन अधिकार मानेता पत्र कम संख्या में मिले हैं इन्हें भी प्रास्मिक्ता में रखते हुए मानेता पत्र दिया जाए बनाधिकार पट्टा का सहीं क्रियानमन नहीं हुआ समधाई दावा का नेरा गरत बिल्कुल भी नहीं हुआ और अब ग्राम समीतियां बनेगी जो अधियम है उनके अनुरूप वो समीतियां बनेगी और उसके अनुरूप काम होगा ताकि जितने भी हमारे आजवासी हैं या परमपरव जो तुरूप से रहने वाले लोग हैं उनको वनाधिकार के तहर उनको पट्टा दिया जाए मुख मंत्री ने कारिशाला में कहा कि अबुजमान एक ऐसा छेतर है जहां किसी प्रकार का सर्वे भी नहीं हुआ है यहां के रहवासियों को कैसे वनाधिकार मानेता पत्र दिया जाए इस पर गंभिता से विचार किया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि अबुजमान के रहवासियों को उनके द्वारा अन्यमानी तरग्वा बताने पर तथा उनके द्वारा बनाए गए सौजी के अधार पर वनाधिकार मानेता पत्र दिया जाए मुख मंत्री ने कहा कि वनाधिकार मानेता पत्र देने के साथ ही गाउं और वनों में ऐसी गत्विदियां संचालित की जाएं जिससे वनवासियों को लाभ मिले इस मौके पर स्वास्त मंत्री टिये सीवदे ने कहा कि जल जंगल जमीन की प्रबंधन का अधिकार ग्राम सबह को दिया जाए 36 की 20,000 ग्रामों में वन भूमी अंकित है उनों ने कहा कि वन अधिकार पत्र उपलब्द कराने की कोई अंतिम सिथी नहीं है पात्र इहद्रवायों को वन अधिकार पत्र दिया जाए सीदे ने कहा कि पेशा कानून के क्रियानवन के लिए नियम बनाये जाएंगे और विधान सबह में पारिद कराकर इसका बहतर क्रियानवन किया जाएगा आदिन जाती विकास मंत्री डॉक्टर प्रेम सायसी टेकाम ने कहा है कि वन जाती विकास विकास विभाग को इसके लिए नोडल विभाग बनाया गया है वन अधिकार पत्र के आविदनों को ग्रान सभा में पारित कराकर स्विकृति के लिए भीजा जाए ग्रान सभा द्वारा किसी भी आविदक के प्रक्रण को निरत करने का प्रावधान अधिनियम में नहीं है कारशाला को वन विभाग के अत्रिक्त मुख सचीव, सी के खेतान सचीव, डीडी सिंग, आदिन जाती विकास विभाग के आयोत अलेक्स पॉल मेनन, मुख मंत्री के संसती सलाकार राई सिवारी ने भी सम्मुदित किया और वन अधिकार के अधिनियम के प्रावधानों के बारे में बताया आशुतोस तिवारी सौराजिक प्रेश जग्दलपोर अब बात करेंगे मुख मंत्री भुपईश बगेल के बस्तर दोरे के दूसरे दिन की लेकिन पहले दिन का भी जिक्र करेंगे क्योंकि मुख मंत्री के बस्तर दोरे में पहले दिन जो सबसे खास पल रहा था शाम के वक्का जब मुख मंत्री ने बस्तर टाइगर से मशूर रहे नेता स्वरगी महंदर कर्मा की प्रतीमा का अनावरान किया और पलिस वालों के बीच जिम्भे किया गौर्टलफ ही कि 25 में 2013 को कॉंग्रिस की परिवतन यात्रा में नक्ष्वी हमले में महिन कर्मा मारे गए थे जबत भी नारों के साथ जे वाता वरड़ा खुष्वा हो गया है जाए मारे हो रही है और तरही कुछ पहार समर्कित कर रहे हैं इस जिन आत्मा के प्रती अपना सम्भाण प्रकट करे रहे हैं प्ष्व प्रता के साथ पुष्व पंखड़ी नहीं ब्यादें सम्गी महिन कर्पा हमारे भी ठोड़ गया है तुछे साथ मुखर्टा के लोगाने वारे भी महन कर्पा हमारे भी नहीन है तो शेव नहरिया मंत्री श्रं इमाम नगरी आखरशाफीर 16 गरशाफर मादेनीझी जयरती पद्रवार आप उत घर्खापतन मादेनीझी ल okle 그러ंची 26 at सीवीriad 10 रूठाइगर में कर्मा मरवे माथ उत खांचे रूठाइगर में कर्मा मरवे माथ या लोडिया रूठाइगर में कर्मा मरवे मावड़, मावड...... चर्मा जी को ज्यांखों नहीं जानता जहे वो आद्वासी हो, गैराद्वासी हो, ग्यापारी हो, नौजवान हो जब सक्षे महें चर्मा जी थे लोगी विश्वाल करते थे कि हमारा संद्रफ्चत है उनके जब से रस्तर दाहीत नहीं हो सकता वहें हम सब मंपूस प्रफ्चित है हमारा अभिभावा है जगे तकीज मैं दोहजास तेरा दिखना हम सब को विच्वित रजिया है शहीद महें कर्मा हम सब के लिए प्रिज्णा के श्रोथ थे मेरे सुमर में भी लगभग ढ़ाई साल बड़े और राजनीती में उन चुने चुनंदा लोग से जिनके संदर में हम लोग उस उमीद से उनको देखा करते थे कि हाँ एक गंभीर व्यक्तित्व है एक ऐसा व्यक्तित्व जो समर्पित भाव से जिम्मेदारी का निर्वहन करते हैं और जो कहते हैं वो करते हैं वो बहुत दुखत बहला थी जब कुरूर शड़ेंद कारियों ने पत्तीस मईद दो हजार तेरह को उनको हम लोगों से छीन लिया जो जो उनके संकल्प थे जो जो उनके सपने से आज उनका परिवार है जिम्मेदारियां समाल रहा है उनके परिवार के साथ बस्तर के लिए हम उन सारी बातों को पूरा करना चाहते हैं जिसके लिए वो शंकल्प थे बस्तर को उन विकास की और संभाववनाओं की उचाई तक ले जाना चाहते हैं जो यहां विद्व मान है और यह प्रतिमा हम सबको सदै परिड़ित करती रहेगी कि दिन प्रती दिन प्रेडेट करती रहेगी कि जहां हम से चूप हो रही है ये प्रतिमा हम को सही रास्ते पे ले जाने का काम करेज़ा महीं बस्ता दोरे के दूसरे दिन की शुरात मुख मंत्री बुपेज वगेल की लाल बाग मैदान को ही यहां मुख मंत्री ने पुलिस परफॉर्मिस जीम सेंटर का उद्गाटन किया जिसे करीब एक करोड की लागत से बनाया गया है इस दोरान मुख मंत्री के अलावा मंत्री तामर दस्ताहू, मंत्री टीयस सिंदेव, मंत्री कवासी लक्मा, डीजीपी, डीयम मुवस्की समित कई नेता और अभिकारी मौजूद रहे मुख मंत्री भूपेज वगेल परफॉर्मेंस सेंटर को घटन करने के बाद खुच जीम में हाथ अदमाने लगे उन्होंने जीम में रखे मश्चनों में एक्सरसाइस किया, वहां मौजूद पलीस वालों को फिट रहने की बाद कही वहां आपसे जूद्धा में हैं? तब एक वरो और भाद करेंगे में ये सीवा एकारी में । वह वह एक कांते हैं? ये खतिछल ये जीम कि अतमने को बाद करते हैं। कि तरह करना है इसको बारा बारा कर्चार चाहते हुआ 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 है मुख मंत्री बुपिश बगिन नक्सल इंसा पिडित परिवारों के ना सिर्फ मिले बल्कि उनके परिवारों में सुख्षित रोंगों को उनुने नवकरी भी दी मुख मत्री ने नक्सल इंसा पिडित पांश बेक्तियों के परिवारों को सरकारी नक्सली हमले में मारे गए थे इसी तरह दंतेवाला जिले के नक्सल फ्रीड ग्राम समेली के गंगराम कुलोपी को बालक आश्रम बारसूर्ज में भृत ग्राम पोटाली के लक्षमी पोडियाम को मादमिक शाला मसेनार में भृत ग्राम गाटम की सवीता को कन्य आश्रम मेटापाल में भृत ग्राम भांसी कि समीता नार को शाष्ट की उच्छतर मादमी भी डाले भांसी में भित्र के पद्पर नोक्री है तू न्यूट की पत्र दिया गया जी वो नक्सिमी नोगरात को ग्यारा बारा बजे भाया को उटा के ले जाके मार दिये कि मेरे सामने ही तो वहाँ दोजर तरह अभी आपने क्या बाती है अभी अनुकमपा में ले दिये नोक्री के लिए इंप्यून में दिये अभी कैसे गुजारा हुआ था आपका बोट अपलिप में जा रहा था सर फिर पहले वाले कालेक्टर मेरे को डेल वीजन मेरा के थे काल पंचा इसके काम करवा रहे थे फुलिया बना रहे थे सब्सक्राइब नो बज़े उनको पूरा घेर के समार दी है दो ज़जर अठारा जी में पिछले साल कलेक्टर में को डेली वीज में दिये थे तो ओई कर रही थी अभी नोक्री दिये है अभी तो बस दी दिये दे लि प्रभावी शेतरों में युवाओं और महिलाओं को अधिक से अधिक रोजगार मूलक्स कारे उपलब्द कराने के लिए छेतर में नंतर संस्कृतिक गतविजियों के आईजन के निर्देश अधिकारियों को दिये वहीं भुपेश बगेर के बस्तर दरे के दूसरे दिन विजापूर और सुकमा जैसे गंगो नकसल प्रभाइद इलाके भी पहुँचे सबसे पहले भी विजापूर जिला के भोपाल पट्टम में आविजित चौपाल कारकर में शामिल ह उन्होंने विभिन विकास कानेों का लोकन किया और शेतरवासियों को समोझित भी किया जो बाड़ी लगाते हैं पंप लगाते हैं वो खेत को घेरते हैं अब यदि ये गवठान को घेर दिये हैं और पूरे मेविशी यही रहेगा उसके चारा पाइने की बेवस्ता हो जाएगा तो पसल के रफाली होगी कि नहीं होगी वास्ता में मुक्मंत्री बुपेश बगेल का ये बस्ताव दरब बस्तरवासियों के लिए हमेशा यादगार रहने वाला है ऐसे पहली बार हुआ जब पूरी सरकार ने बस्तर में डेर डाला ऐसा लग रहता जैसे शित्तर की राधानी दो दिनों के लिए बस्तर ही बन गई हो शायद ये पहला उसर होगा जब बस्तरवासियों के याहसास होगा कि जमीन पर उतरकर उन्हें सुनने वाला कोई शरकार भी है बुपेश बगेल भले ही मुक्मंत्री जैसे बड़े ओधे पर पहुँच गया है लेकिन उनके भीतर अभी गाओं, गरीब, किसान, जल, जंगन, जमीन पुरी तरह से बेदमान है, जिन्दा है यह उन्होंने अपने बस्तर दोरे से दिखा दिया, बता दिया मुक्मंत्री बुपेश बगेल सुक्मा जिले के नकसल प्रभावित गाओं, पूलम पल्ली पहुँचे, जहें उन्होंने गाओं के लोगों की समस्या को दूर करने के लिए चौपा लगए इस दोरान सीम के साथ मंत्री कवासी लखमा तामर धजसाहू, पिये सीदेज शामिल थे सबसे पहले मुक्मंत्री में थाने में चौपा लगाते हुए नकसलियों से लोहा लेने वाले जवानों से बात की और उनकी समस्याओं को जल से जल दूर करने की बात कही इसके बाद उनोंने नवनिर्मित उपस्वास के अंदर का उध्खा एक्षन भी किया जिसके बाद उनोंने सुखमा को दो नई अंबूलेंस की सोखा दी और इसके बाद उन्हुनोंने सभा इस तरि पहुच कर लोगों को सम्भाद ली किया असका साथ ही कई सोगाते सुखमाज दिलेवासियों को दी है मुखेमंतरी में बिल्यापूर के निक्सल कर पहुंचे हैं सीम बगेल स्वास्त मंत्री टीयर सीधर और आपकारी एवंवाणिच मंत्री कवासी लखमा और तामरदर्ज साहू सीम बगेल ने मंच से कई सोगाते दी तो वहीं सीम बगेल बास फैक्टरी की घोशना भी की और महराश्टर से लगे भुपाल पटनम में अंतरराजी बस इस्टेंड की भी घोशना की सीम बगेल ने बीजापूर जिले के 34 करोण के विकास कार्यों का भुवी पुजन भी किया शेत्र के किसानों की आयर में वरद्दी के लिए सोलर पंप और फैंसिंग तार अनुदान की भी खुश्टा की कुल मिलाकर कहा जाए तो सीम बुपेश बगेल ने जिलेवासियों को कई योजनाओ की सौगाते जी है मुपे मंतरी बुपाल पटनम में जमागमन हुआ जिसमें बड़ी कुशी है कि तर्टेक यहां विबिन निवासरत सामाजों से मिले है जिसमें हम्डे शरुआदी बाटनम में जमाजों से मिले है सीम बुपेश बगेल बस्तर जिले के भोन गाउं पोचे सीम बगेल गाउं में चौपाल में शामिल हुए और मॉडल काउवलूखन किया चोपाल में भुपेश बगेल ने नर्वा गर्वा घुरुवा बारी स्कीम के फायदे भी संगा है उन्होंने इस पर लोगों के सुझाओं भी मांगे इस दोरान जब सियम भुपेश बगेल जब सला मांग रहे थे तब किसी वेक्ती ने हामी भरने को कहा इस पर मुख्यमंत्री ने उन्हें तुरंटों का और कहा कि जबर दस्ती हां नहीं बुलवाना है अगर हां है तो हां बोलेंगे और अगर ना है तो ना बोलेंगे सियम भुपेश बगेल दो दिन के दोरे पर जगदलपूर पहुँचे बस्तर रुकास प्राजी करण में मुख्यमंत्री भुपेश बगेल ने कहा कि बस्तर में कनिश्ट चैन बोर्ड की स्थापना के साथ ही इंद्रा रती प्राजी करण का भी कशन किया जाएगा सुजे में आउट्सोर्सिंग भी बंद की जाएगी इसके साथ ही आदिवासी संगरालय बनाने के साथ जग्दलपुर में एनमडी सी मुख्यालय बनाने की मांग की जाएगी बैटक मुप्रदेश के वित्ध मंत्री शीव बहरिया जेशिव अगरवाल उसकुल शिक्षा मंत्री प्रेम शास्तर के प्रभारी मंत्री कवासी लक्मा बस्तर सांसद दीपक बैज मौजूद रहे और इसी के साथ बस्तर की सोगात इस बुलेटिन में फिलाल इतना ही देखते हैं सुराज एक्स्पर्स